साथियों नमस्कार, Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। साथियों कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप बढ़िया होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। साथियों हमने इसकी पहली जो क्लास हुई उसमें हमने मानव अधिकार आयोग के बारे में विस्तार से पढ़ा, डिटेल में हमने चर्चा करी कि मानव अधिकार आयोग कैसा निकाय है, क्या काम है इसका और क्या इसका प्रावधान है, इस आयोग की वर्तमान में संरचना क्या है, कितने लोग इसमें काम करते हैं, कैसा इसका निकाय है, हमने उसके बारे में पूर्णतः और विस्तार से चर्चा करी है। आज हम देखेंगे उसी टॉपिक के मानव अधिकार आयोग के से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्न के बारे में। आज हम चर्चा करेंगे ऑब्जेक्टिव के थ्रू कि हमने जो पढ़ा, हमने जो क्लास ली मानव अधिकार आयोग की, उसमें से हमको कितनी चीज़ें पता है, कितनी चीज़ें याद हैं हमको और हमारी तैयारी का स्तर क्या है। और स्तर को परखने के लिए, जांचने के लिए हम क्या करते हैं, हम ऑब्जेक्टिव सॉल्व करते हैं। तो आइए आज हम देखेंगे मानव अधिकार आयोग से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ और प्रश्न और आपके एग्जाम के लिए जो संभावित हैं उनके बारे में चर्चा करेंगे। हम हमारी ये एक प्रक्रिया है कि पहले हम डिटेल वीडियो में पढ़ते हैं और उसके बाद उसको ऑब्जेक्टिव के थ्रू क्वेश्चन सॉल्व करते हैं और देखते हैं कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्वेश्चन पूछने का आयाम क्या होगा। उसी तारतम्य में आज हम देखेंगे मानव अधिकार आयोग से संबंधित महत्वपूर्ण और वस्तुनिष्ठ प्रश्न। तो आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न, मानव अधिकार आयोग से संबंधित पहला क्वेश्चन क्या है। देखें क्वेश्चन नंबर वन, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की स्थापना किस तिथि को हुई? आपसे पूछ रहा है कि राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की स्थापना कब हुई। यह फैक्चुअल क्वेश्चन है और फैक्चुअल क्वेश्चन MPPSC में पूछे जाते हैं। अब धीरे धीरे ट्रेंड बदला है और कथन को भी लेकर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वो क्वेश्चंस भी आपके इस सीरीज में मेंशन है, आगे वो देखने को मिलेंगे। बहरहाल आइए हम इस क्वेश्चन का आंसर देते हैं। आपका ऑप्शन ए पहला है एक अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, बी में कहता है बारह अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे और सी में कहता है एक अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे और डी में कहता है बारह अक्टूबर 1993। साथियों जो राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की स्थापना है वो हुई है 12 अक्टूबर 1993 को। इसलिए आप याद रखें, जब भी आपसे पूछा जाए कि मानव अधिकार आयोग की स्थापना कब हुई तो 12 अक्टूबर 1993 को ये सही आंसर है और ये ऑप्शन डी में है, इसलिए क्वेश्चन का आंसर क्या है, डी, 12 अक्टूबर 1993। आइए हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू, अंतरराष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस किस तिथि को मनाया जाता है, उसके बारे में आपसे पूछा गया है। आपके ऑप्शन ए में है 15 जनवरी, बी में है 14 जनवरी और सी में है 10 दिसंबर और डी में है एक दिसंबर। ऑप्शन ए पंद्रह जनवरी, बी में चार फरवरी और सी में दस दिसंबर और डी में एक दिसंबर। अंतरराष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है साथियों 10 दिसंबर को और 10 दिसंबर है ऑप्शन सी में, इसलिए इस क्वेश्चन का जो सही जवाब होगा वो ऑप्शन सी होगा। कौन सा सही जवाब होगा? ऑप्शन सी। और क्वेश्चन नंबर फोर ये क्या कहता है? कहता है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति समिति में निम्न में कौन शामिल नहीं होता। आप जानते हैं कि जब मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हों या सदस्य हों, उनकी नियुक्ति कौन करता है? तो उनकी नियुक्ति करने का काम राष्ट्रपति जी का है। लेकिन राष्ट्रपति जी कैसे नियुक्त करते हैं? तो वो एक समिति गठित होती है, उस समिति के तहत और समिति के अध्यक्ष कौन होता है? तो प्रधानमंत्री समिति के अध्यक्ष होते हैं। आइए हम देखते हैं इनमें से कौन सा सदस्य शामिल नहीं होता, उसके बारे में पूछा गया है। राज्यसभा का सभापति, बी में कहता है लोकसभा का अध्यक्ष और सी में कहता है लोकसभा में विपक्ष का नेता और डी में कहता है राज्यसभा में विपक्ष का नेता। आपसे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति समिति में निम्न में कौन शामिल नहीं होता? तो राज्यसभा का सभापति, राज्यसभा का सभापति इसमें शामिल नहीं होता। लोकसभा अध्यक्ष शामिल होते हैं, लोकसभा में विपक्ष का नेता शामिल होता है और राज्यसभा में विपक्ष का नेता शामिल होता है। राज्यसभा का सभापति से आशय उपराष्ट्रपति का है और ये इसमें शामिल नहीं होते, इसलिए ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। आइए हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर फाइव, कौन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का पदेन सदस्य नहीं है? आपसे पूछ रहा है। आप जानते हैं जब हमने पढ़ा है मानवाधिकार आयोग के बारे में, उस समय हमने चर्चा करी थी कि इसमें एक अध्यक्ष, पांच अन्य सदस्य और सात पदेन सदस्य, कुल मिला के तेरह लोग इसमें होते हैं। तेरह में कौन-कौन होता है? एक अध्यक्ष, पांच स-, पांच सदस्य प्लस सात पदेन सदस्य होते हैं। और यही आपसे पूछ रहा है कि उन सात पदेन सदस्यों में से जो यहाँ लिखे हैं उनमें से इनमें से कौन भाग नहीं लेता, कौन शामिल नहीं होता। राष्ट्रीय बाल अधिकार सुरक्षा आयोग के अध्यक्ष ये शामिल होते हैं, बिल्कुल ठीक बात है। बी में कहता है राष्ट्रीय महिला आयोग का अध्यक्ष, बिल्कुल शामिल होते हैं। सी में कहता है भारतीय विधि आयोग का सदस्य, साथियों ये शामिल नहीं होते, ये गलत है। और डी में लिखा है राष्ट्रीय एससी, मतलब अनुसूचित जाति, एसटी अनुसूचित जनजाति का अध्यक्ष, ये भी इसमें शामिल होते हैं। शामिल नहीं होता तो कौन? भारतीय विधि आयोग का अध्यक्ष, इसलिए सी इसका सही ऑप्शन है, सी इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव का सही उत्तर कौन सा है? Option C. अब हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो देखते हैं प्रश्न नंबर छह, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम 1993 का उद्देश्य था। क्या उद्देश्य था वो आपको पूछ रहा है, आप ऑप्शन देखें और उसके बाद सही उत्तर बताएं। ऑप्शन ए में कहता है मानव अधिकार आयोग का बेहतर संरक्षण, बी में कहता है राज्य में मानव अधिकार सुरक्षा आयोग का गठन, सी में कहता है मानव अधिकार सुरक्षा आयोग का गठन की बात कर रहा है और डी में कहता है उपरोक्त सभी। तो साथियों इसमें उपरोक्त सभी जो है ऑप्शन डी वो इसका सही उत्तर होगा। आइए हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? पूछ रहा है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन जब हुआ उस समय इसके प्रथम अध्यक्ष कौन बने? आइए देखते हैं। न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्र, रंगनाथ मिश्र, बी में न्यायमूर्ति फतिमा बीबी, सी में कहता है न्यायमूर्ति वेंकट चेलप्पा और डी में कहता है न्यायमूर्ति अशोक। तो साथियों जो इसका सही उत्तर है, जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्र जी पहले अध्यक्ष रहे हैं। किसके? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष न्यायमूर्ति रंगनाथ मिश्र जी थे। आइए अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर एट, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग निम्न में से किन मामलों की जांच कर सकता है? इनमें से कौन सा ऐसा मामला है जिसकी जांच कौन कर सकता है? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, उसके बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है। आइए हम ऑप्शन देखें और उसके बाद सही उत्तर बताएंगे। ऑप्शन ए, ऐसे मामले जिसको घटित हुए दो वर्ष से कम किंतु एक वर्ष से ज्यादा का समय हुआ हो। बी में कहता है ऐसे मामले जिसको घटित हुए दो वर्ष से ज्यादा का समय नहीं हुआ हो। सी में कहता है ऐसे मामले जिसको घटित हुए एक वर्ष से कम का समय हुआ है। और डी में कहता है ऐसे मामले जिसको घटित हुए छह वर्ष से कम का समय हुआ है। अगर आपने क्लास वाली वीडियो ध्यान से देखा होगा, अच्छे से आप पढ़े होंगे तो आप इसका उत्तर आसानी से दे पाएंगे। साथियों जो इसका सही उत्तर है, जो इसका राइट आंसर है वो ऑप्शन सी है। ऐसे मामले जिसको घटित हुए एक वर्ष से कम का समय हुआ हो उसी को कौन? राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग अपनी जांच कर सकता है। आइए हम अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के बारे में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। कथन एक कहता है आयोग को सिविल न्यायालय की शक्तियां प्राप्त हैं। कथन दो कहता है आयोग को सरकार को दी गई सलाह बाध्यकारी प्रकृति की होती है।
दूसरे में कहता है आयोग को सैन्य बलों के द्वारा मानवाधिकार हनन के मामले में जांच करने की शक्ति प्राप्त है। और जो कथन चौथा है, कथन फोर है, उसमें कहता है आयोग द्वारा की गई अनुशंसा सलाहकारी प्रकृति की होती है। इनमें से कौन सा सही है? इनमें से आपसे सही ऑप्शन के बारे में पूछ रहा है कि ये इन कथनों में से कौन कौन सा सही है। ऑप्शन ए में कहता है एक, तीन और चार, बी में कहता है दो, तीन और चार, सी में कहता है तीन और चार और डी में कहता है एक एवं चार। साथियों, आपने अभी तक में इसका उत्तर अपने दिमाग में बैठा लिया होगा। इसका जो पहला कथन है, आयोग को सिविल न्यायालय की शक्तियां प्राप्त हैं, ये बिल्कुल सही है। इसमें कहता है बी में कि आयोग को सरकार को दी गई सलाह बाध्यकारी प्रकृति, इसकी प्रकृति बाध्यकारी नहीं है। आपको पहले बताया जा चुका है क्लास में, यह सलाहकारी प्रकृति है, मतलब ये गलत हो गया। दूसरे में आ, तीसरे में आयोग को सैन्य बलों के द्वारा मानवाधिकार हनन के मामले में जांच करने की शक्ति प्राप्त है, ऐसा नहीं है, ये भी गलत ऑप्शन है। तो जब ये दोनों गलत हो गए, अब हम देखेंगे चौथे को। आयोग द्वारा की गई अनुशंसा सलाहकारी प्रकृति की होगी, ये इसके बारे में मैंने आपको बताया ही, इसलिए कथन एक और कथन चार सही है और इसकी पुष्टि करता है ऑप्शन डी। डी में है एक एवं चार कथन सही है, इसलिए क्वेश्चन नंबर नाइन का जो सही आंसर होगा, जो सही उत्तर होगा वो ऑप्शन डी होगा, जिसमें केवल एक एवं केवल चार के बारे में बात की गई है। आइए हम देखते हैं अगला प्रश्न, अगले क्वेश्चन की ओर हम आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग निम्नलिखित मामलों में शिकायतों की जांच कर सकता है। वो कौन से मामले हैं जिनके बारे में क्या कर सकता है, शिकायत अगर आती है तो जांच कर सकता है। कौन शिकायत करे तो उसकी जांच कर सकता है कौन? राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। उसके बारे में आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। आइए देखते हैं। स्वप्रेरणा से अगर आप खुद से चाहे आयोग तो जांच कर सकता है। तीसरे पक्ष की शिकायत पर बिल्कुल, और पीड़ित पक्ष की शिकायत पर ये तीनों कथन सही हैं और इनकी पुष्टि कौन करता है तो ऑप्शन डी इसकी पुष्टि करता है। केवल एक, दो और तीन ये तीनों कथन सही हैं। अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर इलेवन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की अध्यक्ष एवं पदेन सदस्यों समेत कुल संख्या कितनी होती है? इसके बारे में हमने अभी अभी डिस्कस करा और आप इसका उत्तर बड़े आसानी से दे पाएंगे। ऑप्शन ए में कहता है ग्यारह, ऑप्शन बी में कहता है नौ और ऑप्शन सी में कहता है तेरह, ऑप्शन डी में कहता है दस। इसलिए साथियों इसका जो सही उत्तर होगा, जो राइट आंसर होगा, ऑप्शन सी होगा, जिसमें कहता है तेरह सदस्य होंगे कुल मिलाकर। इनमें मैंने आपको बताया एक अध्यक्ष, एक अध्यक्ष होंगे इसमें, पाँच अन्य सदस्य अन्य सदस्य और इनमें से सात पदेन सदस्य होते हैं। इस तरह ये कुल मिला के सात पांच बारह एक तेरह लोग हो गए। तो जो इसका सही उत्तर है, जो इसका राइट आंसर है, वो ऑप्शन सी होगा। सी में कह रहा है तेरह सदस्य होते हैं। अब हम देखते हैं, बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर बारह, प्रश्न नंबर बारह, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं अन्य सदस्यों की नियुक्ति समिति में कितने सदस्य होते हैं? हमने आपको बताया कि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति के लिए एक समिति गठित होती है और उस समिति में प्रधानमंत्री होते हैं जो उसके अध्यक्ष होते हैं। तो प्रधानमंत्री तो होते हैं, लेकिन उसके अलावा प्रधानमंत्री जो अध्यक्षता करते हैं उनके साथ में और कितने लोग होते हैं, उसी के बारे में क्वेश्चन में पूछा गया है। आइए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए में कहता है चार, ऑप्शन बी में कहता है छह, ऑप्शन सी में कहता है दस और ऑप्शन डी में कहता है बारह। साथियों, जो इसका सही उत्तर है, जो इसका राइट आंसर है, वो होगा छह। और आइए हम देख लेते हैं समिति में कौन-कौन लोग शामिल होते हैं। पीएम, पीएम क्या होते हैं इसके अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा में विपक्ष का नेता, विपक्ष का नेता, राज्यसभा का उपसभापति, उपसभापति, राज्यसभा में विपक्ष का नेता, राज्यसभा में विपक्ष का नेता और केंद्रीय गृह मंत्री, केंद्रीय गृह मंत्री। तो पीएम एक, दो, तीन, चार, पांच और ये गृह मंत्री को मिला के छह लोग होते हैं इस समिति में। आपने समझा, इस समिति में पहले प्रधानमंत्री जो अध्यक्ष होते हैं, लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा में विपक्ष का नेता, राज्यसभा का उपसभापति और राज्यसभा में विपक्ष का नेता और केंद्रीय गृह मंत्री इस समिति में शामिल होते हैं और समिति में कुल मिला के छह सदस्य होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर बारह का जो सही उत्तर होगा वो ऑप्शन बी होगा, क्योंकि बी इस क्वेश्चन की आंसर की पुष्टि करता है। आइए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर तेरह, राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष इनमें से कौन बन सकता है? कौन बन सकता है राज्य मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष? सर्वोच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश है या रहा है? सी में कहता है सर्वोच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश और डी में कहता है राष्ट्रपति मानवाधिकार के क्षेत्र में व्यवहारिक अनुभव रखने वाले को बनाते हैं। तो जब हमने पढ़ा राष्ट्र मानव अधिकार आयोग के बारे में, साथ में हमने राज्य मानव अधिकार आयोग के बारे में भी चर्चा करी थी। तब हमने बताया था कि उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश है या रहा है वो क्या बन सकता है, राज्य मानव अधिकार आयोग का अध्यक्ष। आइए हम अगले प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं, देखते हैं प्रश्न नंबर चौदह। राज्य मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों का कार्यकाल कितने साल का होता है? ऑप्शन ए में पांच वर्ष, ऑप्शन बी में तीन वर्ष, ऑप्शन सी में सात वर्ष, ऑप्शन डी में छह वर्ष। साथियों जो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी है, तीन वर्ष या सत्तर वर्ष आयु, या सत्तर वर्ष आयु, या सत्तर वर्ष आयु जो पहले हो, जो कब हो, जो पहले हो तब तक के लिए इनका कार्यकाल होता है राज्य मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों का। इसलिए ऑप्शन बी सही होगा क्योंकि बी में तीन वर्ष कहा गया है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि राज्य मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं अन्य सदस्यों की नियुक्ति समिति का इनमें से कौन सदस्य नहीं है? चाहे वो राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की बात हो, चाहे राज्य मानव अधिकार आयोग की बात हो, यहां भी इनकी नियुक्ति के लिए एक समिति का गठन होता है और यही आपसे पूछ रहा है कि उन समिति में कौन शामिल नहीं होता। आइए ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए में कहता है विधानसभा अध्यक्ष, बी में कहता है विधानसभा उपाध्यक्ष, सी में कहता है मुख्यमंत्री और डी में कहता है विपक्ष का नेता। साथियों जो इसका सही उत्तर है, जो इसका राइट आंसर है वो होगा बी, विधानसभा उपाध्यक्ष, क्योंकि विधानसभा उपाध्यक्ष इसमें शामिल नहीं होते। जिस राज्य में विधान परिषद होती है उसका अध्यक्ष और उसका जो विपक्ष का नेता है वो शामिल होते हैं, बाकी विधानसभा अध्यक्ष होते हैं, मुख्यमंत्री होते हैं, विपक्ष का नेता होता है। इसमें कौन नहीं होता आपसे पूछा गया है, ऑप्शन बी इसका सही जवाब होगा, विधानसभा का उपाध्यक्ष इसमें शामिल नहीं होता। आइए हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर सोलह, राज्य मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं अन्य सदस्यों की पदा पदोच्युति के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? हटाए जाने की परिस्थिति में जो ये कथन दिए गए हैं उनमें से कौन सा सही नहीं है उसके बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है। आइए हम कथन देखें और फिर सही उत्तर दें। वह राष्ट्रपति को संबोधित कर अपना त्यागपत्र दे, दे सकता है। बी में कहता है वह राज्यपाल को संबोधित कर अपना त्यागपत्र दे सकता है। सी में कहता है राष्ट्रपति उसे सिद्ध कदाचार या अक्षमता के आधार पर हटा सकते हैं। डी कहता है राष्ट्रपति अपराध के लिए दोष सिद्ध होने पर उसे हटा सकते हैं। साथियों जो इसका सही उत्तर है, जो इसका राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन ए, क्योंकि ऑप्शन ए में कहा गया है वह राष्ट्रपति को संबोधित कर अपना त्यागपत्र दे सकता है। साथियों इनको हटाने का काम जरूर राष्ट्रपति जी का है, लेकिन नियुक्त राज्यपाल करते हैं और इनको अगर त्याग पत्र देना है तो वो राज्यपाल को ही देंगे। अगर कभी कार्यकाल के दौरान हटाने की बात आती है तब राष्ट्रपति जी का इसमें प्रभाव होता है, रोल होता है, लेकिन अगर त्यागपत्र की बात आई उस समय इनको राज्यपाल को ही देना होगा। इसलिए कथन ए इसका गलत है और गलत के बारे में आपसे पूछ रहा है। तो क्वेश्चन नंबर 16 का जो सही उत्तर होगा वो ऑप्शन ए होगा। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। प्रश्न नंबर 17 कहता है मध्य प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? वर्तमान अध्यक्ष के बारे में पूछा गया है किसके? मध्य प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष के रूप में। ए में कहता है सुनील अरोड़ा, बी में कहता है नरेंद्र कुमार जैन और सी में कहता है वीरेंद्र रघुवंशी और डी में कहता है नरेंद्र सिंह तोमर। साथियों, जो इसका सही जवाब है, जो इसका राइट आंसर है, वो होगा ऑप्शन बी, नरेंद्र कुमार जैन जी जो हैं वो क्या हैं? मध्य प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष। अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर 18 में ये है कि राज्य आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसके समक्ष प्रस्तुत करता है? आपके ऑप्शन है राज्यपाल, आपके ऑप्शन है राज्य सरकार, आपके ऑप्शन है हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और डी में है भारत के मुख्य न्यायाधीश। साथियों, जब हमने डिटेल वीडियो में चर्चा करी थी उस समय हमने ये पढ़ा था कि राज्य आयोग अपना वार्षिक प्रतिवेदन किसको देता है, तो वह संबंधित राज्य के राज्य सरकार को देता है और ऑप्शन बी इसका सही जवाब होगा। फिर राज्य सरकार क्या करता है, उसे विधानमंडल के सम्मुख रखवाता है, विधानमंडल में रखवाता है। आइए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर 19, मध्य प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के कृत्यों में इनमें से कौन सा शामिल नहीं है? इनमें से कौन सा काम है जो राज्य मानवाधिकार आयोग के अंतर्गत नहीं आता, उसके बारे में बात कर रहा है। कहता है कि किसी शासकीय सेवक द्वारा किया गया मानवाधिकार हनन के मामले में शिकायत की जांच। बी में कहता है किसी व्यक्ति द्वारा किए गए मानवाधिकार हनन के मामले में की गई शिकायत की जांच। और सी में कहता है राज्य सरकार को सूचित करके जेल की दशाओं का निरीक्षण करना। और डी में कहता है उपर्युक्त मामले पर की गई शिकायत सही पाए जाने पर दंडात्मक कार्रवाई का आदेश पारित करना। साथियों, जो इसका सही उत्तर होगा, जो इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि इनमें से कौन सा कार्य शामिल नहीं है उसके बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है, तो ऑप्शन जो डी है, ऑप्शन जो डी है वो गलत है, क्योंकि हमने जब पढ़ा है क्लास में उस समय हमने चर्चा करी थी कि आयोग को ना तो किसी भी प्रकार का दंड देने, ना ही किसी प्रकार का सहयोग करने का, और कैसा सहयोग, मुआवजा जैसा सहयोग देने का अधिकार नहीं है। किसको? मानव अधिकार आयोग को, राज्य मानव अधिकार आयोग को। इसलिए ऑप्शन डी इसका सही उत्तर होगा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। आइए हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर 20। प्रश्न नंबर 20 क्या कहता है कि मानव अधिकार किसी भी सुसंस्कृत समाज की उन्नति के लिए होते हैं। क्या होते हैं उसके बारे में पूछा गया है कि मानव अधिकार किसी सुसंस्कृत समाज के लिए क्या होते हैं। आपके ऑप्शन में है ए में केंद्र बिंदु, बी में कहता है प्रेरणा आधार, और सी में कहता है प्रेरक तत्व, और डी में कहता है मूल आधार। तो साथियों, किसी भी समाज के लिए मानव अधिकार एक मूल आधार होते हैं। आइए हम देखते हैं अगला प्रश्न, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 21, मानव अधिकार से संबंधित मुद्दा नहीं है। इनमें से कौन सा मुद्दा है जो मानव अधिकार से संबंधित नहीं है? सांप्रदायिक हिंसा, बी में जातिगत मुद्दे, सी में वनों की कटाई, और डी में न्याय में विलंब। साथियों, जो ऑप्शन बी है जातिगत मुद्दा, ये मानव अधिकार आयोग से संबंधित विषय नहीं है। आइए हम अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों के सदाचार संबंधित रिपोर्ट किसके द्वारा प्रस्तुत की जा सकेगी? कौन प्रस्तुत करेगा? आपके ऑप्शन में है प्रधानमंत्री, बी में है राष्ट्रपति, सी में है उच्चतम न्यायालय द्वारा, और डी में उपरोक्त में से कोई नहीं। जो इसका सही उत्तर है, जो इसका राइट आंसर है, वो है ऑप्शन सी, उच्चतम न्यायालय द्वारा ये रिपोर्ट पेश की जाती है। अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्वेश्चन नंबर 23, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का महासचिव कौन होगा? इसके बारे में पूछा गया है। ए में कहता है भारत सरकार के सचिव पद रैंक का अधिकार अधिकारी, बी में कहता है भारत सरकार का कैबिनेट मंत्री, सी में कहता है राज्य सरकार का सचिव पद का अधिकारी, और डी में कहता है इनमें से कोई नहीं। साथियों, जो इसका सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन ए, भारत सरकार के सचिव रैंक का जो अधिकारी है वो होता है क्या? राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग का महासचिव। अब हम बढ़ते हैं प्रश्न नंबर 24 देश का पहला राज्य जिसने मानव अधिकार आयोग का गठन किया। साथियों, वो पहला राज्य अपना मध्य प्रदेश है, जो कि दिलों का धड़कन है, जिसको हृदय प्रदेश भी कहते हैं। इसी ने सबसे पहले मानवों के अधिकार को सुनिश्चित करने के लिए मानव अधिकार आयोग का गठन किया और ये आपके ऑप्शन डी में है, इसलिए इसका सही जवाब क्या होगा? मध्य प्रदेश। अब हम आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर 25 मध्य प्रदेश मानव अधिकार आयोग का गठन कब किया गया था, उसके बारे में बताना है। ऑप्शन ए में कहता है 13 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे, बी में कहता है कि 13 सितंबर उन्नीस सौ छियानवे, सी में कहता है 12 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे और डी में कहता है 12 अक्टूबर 1993। साथियों, जो इसका सही उत्तर है, जो इसका राइट आंसर है, वो होगा ऑप्शन ए 13 सितंबर उन्नीस सौ पंचानवे को क्या हुआ, मध्य प्रदेश मानव अधिकार आयोग का गठन हुआ। आइए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर 26, वर्तमान में भारत के कितने राज्यों में मानव अधिकार आयोग की स्थापना की जा चुकी है? यह फैक्चुअल क्वेश्चन है और इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, 26 राज्यों में अभी मानव अधिकार आयोग का गठन किया जा चुका है, राज्य मानव अधिकार आयोग की स्थापना की जा चुकी है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो क्वेश्चन नंबर 27 क्या कहता है कि मध्य प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? अब ये पूछ रहा है कि मध्य प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ए में कहता है शिवराज बी पाटिल, बी में कहता है रामचंद्र शुक्ल और सी में कहता है गोविंद प्रसाद माथुर और डी में कहता है हबीबुल्लाह। साथियों, जो इसका सही उत्तर है, जो इसका राइट आंसर है, वह है ऑप्शन बी, हबीबुल्लाह जी थे। वो कौन थे? मध्य प्रदेश राज्य मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष। और रामचंद्र शुक्ल तो आप जानते ही हैं कि ये मुखिया रहे हैं मध्य प्रदेश के पहले। क्वेश्चन नंबर 28, मानवाधिकार न्यायालय की स्थापना किसके द्वारा की जाती है? मानवाधिकार न्यायालय, साथियों जब हमने पढ़ा था उस समय हमने चर्चा की थी कि केंद्र स्तर पर राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, राज्य स्तर पर राज्य मानवाधिकार आयोग और जिले स्तर पर मानवाधिकार न्यायालय का गठन किया जाता है। तो कौन करता है उसी के बारे में पूछा है। ऑप्शन ए में राज्यपाल, बी में राज्य सरकार, सी में केंद्र सरकार और डी में राष्ट्रपति। साथियों जो इसका सही आंसर है, जो इसका राइट आंसर है, वो होगा ऑप्शन बी, राज्य सरकार क्या करती है? मानवाधिकार न्यायालयों का गठन करती है। ये प्रत्येक जिले में ऐसा किया जाता है और ये किसके परामर्श पर करती है? तो जिस राज्य में इसका गठन होता है उस राज्य के जो हाई कोर्ट है, हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श के बाद ही ऐसा किया जाता है।
मुख्य न्यायाधीश के परामर्श के बाद गठन किया जाता है मानवाधिकार न्यायालय का। और कौन करता है? संबंधित राज्य सरकार। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अब देखें अगला प्रश्न, क्वेश्चन नंबर 29, निम्न में से कौन राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष नहीं रहा? पूछ रहा है कि इनमें से कौन से व्यक्ति ऐसे रहे जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष नहीं रहे। ए में न्यायमूर्ति जे एस वर्मा, बी में कहता है न्यायमूर्ति ए ए आनंद और सी में कहता है न्यायमूर्ति एस राजेंद्र बाबू और डी में कहता है न्यायमूर्ति अजय खानविलकर। खानविलकर नाम था सर का, आप इसको थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है देख लीजिए, अजय खानविलकर। साथियों जो इसका सही उत्तर है वो ऑप्शन डी है, क्योंकि न्यायमूर्ति अजय खानविलकर जी कभी भी मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष नहीं रहे। बाकी ये तीनों कभी न कभी अध्यक्ष रह चुके हैं। आइए हम आज के नेक्स्ट क्वेश्चन और अंतिम प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर थर्टी, क्वेश्चन नंबर तीस कहता है मध्य प्रदेश मानवाधिकार आयोग का जो भवन है मध्य प्रदेश में उसका नाम क्या है? साथियों इस तरह के क्वेश्चंस आयोग में पूछे जाते रहे हैं। पिछले कई सालों का अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा के देखेंगे तो उसमें किसी न किसी संस्था को लेकर ऐसे क्वेश्चन पूछे गए हैं। आइए हम देखते हैं। ए में कहता है पर्यावास भवन, बी में कहता है सतपुड़ा भवन और सी में कहता है अधिकार भवन और डी में कहता है वल्लभ भवन। साथियों जो इसका सही उत्तर है, जो इसका राइट आंसर है वो पर्यावास भवन है और जो कहाँ है? भोपाल में। कहाँ है? मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में और उसका नाम क्या है? पर्यावास भवन। साथियों यहाँ पे हमारा ये जो क्वेश्चन आंसर का सेशन है मानवाधिकार आयोग से संबंधित वो खत्म होता है। साथियों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे साथ जुड़कर आप अपनी तैयारी को और बेहतर बना रहे होंगे। आप हमसे जुड़े रहें, आप Competition Community की टीम के साथ जुड़े रहें और अपनी तैयारी को और सुदृढ़ता प्रदान करें और बेहतर तैयारी करें। तो साथियों आज के लिए इतना ही। अपन शेष कल पढ़ते हैं, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।